चलिए ब्रेक के बाद एक बार फिर आगे भरते हैं शुरू करते ही गाउं अधारियों की खब्दे सीकर चुले के अजीदगर थाना इलाके के बुर्जा की धानी में की वक्की कोई में गेने से मौत हुगई इस गटना की सुशना पर पुलिस मौकी पर पहुचे एक घंडे की गड़ी मशक्तित के बाद शब को बाहर निकाला जासे का फुलिस ने शब को सरकार इस्पताल की मोच्ची में रखवाया वहीं मेडिकल बोर्स से शब का पोस्ट मातिं कराकर शब पर पर जुनों को सौपती अगया मृतक हरीराम यादव की करीब जेर साल पहले ही शादी हुई थी वहीं पर जिनों ने हत्या की आश्रंका जिताते हुए मामला दर्ज करवा फिलाल पुलिस इस मामले की जाच में जुटी आवारा परिश्यों से वरिशान किताबगर शहर के लोगों को इस समस्या से जल्द मेजात मिलेगी नगापरिशत की साधरन सबाकी बैचत में सर्थ सम्बती से आवारा पश्यों को मगटने के साथ कई विकासकार पर चर्चा है राजे सरकार के और मरोनीत पार्शदों का भी बैठक में स्वागत किया गया बैठक में भाज़कार कॉंग्रेस के अधिकांश पार्शद मौजू रहे नागोर जिले के अमर्पुरा में संच शिरो मडी लिखनी दास जी माराज के 166 पुनेति थी में केंद्री आजुमंत्री सिया चौधरी नागोर एमेले हबीव रह्मान पहुचे अमर्पुरा केंद्री मंत्री आजुनाम विवाल के शिरो मंत्री पुना सेनी भी इस कारिकर में शुकत करेंगे मुख्याती थी केंडियो मंद्री सियाद चौजी ने संत की पक्चिन्दों पर चलने उनके विचाक जहन कर उनके सिध्धानतों को अपने जीवन में उतार कर उनकी बताय मार्ट पर चुलने का आहवान किया सिरोही केश्वगंज में केसरपुरा ग्राम पंचयद के खेजडिया गाओं में खंडरा सरक मागपन विमित रपठ वारिश के विज़े से तूटने से लोगों को आवागमन में परिशानी का सामना करना पड़ता है सिरोई के शिव गंज में शिव कलोनी के वाशंदों ने स्टेम को ग्यापन सोबा ऐसे डालकर जुलाने वाले आसमाजिक तत्वों के खिलाफ कारवाई की मांग की अजमेर के विचे नगर में मसूदा स्टेम फिरिश चावला ने बताया कि क्रिशिव पजमंडी समिती में संचालक मंदल चुनावों के लिए मंडी छेत्र को आठ वार्डों में वभाजित किया गया अपूर्ज में छे वार्थी और अठाई सितंबर तक आपत्तिया मांग ग अजमेर के बिनाय में दे वलीकला ग्राम में हो रहे हैं इगरामईडों में रोष है ग्रामीडों का आरोप एक दस दिनों से अधिकारी अपनी मनवर्जी से विजली कटोती कर रहे हैं ग्रामीडों ने ग्यापंदी का विजली कटोती बंद करने की मांग के अज मेर के बिनाएं में बस स्टैंड से अधिकरमार हटाई गई पुलिस पिशासन मौकी पर मौजूद था कई सालों से ग्रामीड वैजूद से कैबन निर्मान का रत्कमर किया हुए थे। ग्रामीडों ने इसका पुरूद किया करॉली के नादोती में राइस्तान सरकार की भामशाय योजना में बनेकार में भारी गलती सामने आई महिला के पती की अमर बारे साल और बेटे की अब 25 साल अंकित मिली है जैसल मेर की नाचना में एटीम लूट के छे आरोपियों को जैसल में नियायले में पेश किया गया सभी को पांच जिन की रिमाज पल लिया गया पॉलिस मामलों में इसे कूछ ताज करेगा पाली के रानी के सामुदा एक स्वासी केंद्र को गडपत राज बदन राज महता चैटेबल ट्रस्ट रेने अस्पताल में महिलाओं के डिलिवरी के लिए लेवल टेवल भेट की बूदी के काप्रेई में जहरेलो केड़े के काटने से किसान की मौत हो गई जाप पूरी कटना गेंडोली की जोग पढ़िया काउंट है चित्तौगर की रावत भाटा में उरी में सेना की कैमप पर हुए आतेंगे हमले के विरोध में भैस रोलगर पंचार समिती से युवाव महिलाओं ने आक रोश रैली निकाले जोए रैली पंचार समिती से शुरू हो कर कांदी चौक्स पहुंची वही पागिस्तान के बिधान मंदिर नवाज शरीफ के पुतले को चलाया गया और दो मिनिट का मौन रख शहीद और कुशिद्धा जिली दी गए भरत्पुर के वैर नगर फालिका अदिशौ से दिकारी नवरतन शर्मा द्वारा की जारी मनमानी और सच भारत अवियान की अभेलना करने को लेकर कलेक्टर के नाम ते सिंदार को कसिवास्योने ग्यापन सौपा जांग्यापन में आरोफ लगाया है कि वैर में यो द्वारत सफाई विवस्ता नहीं की जा रही है जिसकी कारण सरकों पर गंद्गी का आलम है और वहां चालकों को काफी परेशानी हो रही है चित्वागर के पुपाल सागर में जमकर मौनसून बर्सा फिर भी पेजल के लोग तरस रहे हैं वहाई अधिकारी संतोष कर जवाब नहीं दे रहे है श्रीक गंगानेकर के पदमपुर में सैनिकों के लेवी इंज बायला पत्रिकार स्र्णग में जन पत्रिधियोंने शित्धानली सभा का आवज़न्द किया श्रीदो को शित्धानचली दे करना मन किया सीकर के फत्यपुर में 28 अगस्त को विजली तारों से गंधी रूप से जोसे एक यस्ती की मौत वा एक विस्ती की खायल की वामले में ग्रामिडों में भारी आप्रोश है ग्रामिडों ने पेड़ित परवार को मौवजा और दोश्यों की खलाफ कारवाई की मांग को लेका प्रदाशन किया और इदली बिलों के वहिश्कार करने की खूश नकी नागोर की मेरिता सिटी में कश्मीर नहुए आतंकी अमले की दौरान शहीदों जवानों को याद किया गया श्वेर के युवाओं ने चार बुज़े चौक में मौंबती जिलाकर शहीदों कुछ दांज लिदी युवाओं ने भारत माता की जयकारे लगा रे वीका नेर की नोखा में पबलिक पार्क से जागतार रेली निकाली गई शहर के मुखे बाज़ारों से होते हुए लोगों को रक्तदान के लिए जाग रुक किया गया जालावार के बवानी मंडी में सुरेल में वापार महास्तांग वभारत विकास परिश्य दिवास शाखा के सेंगत वतधान में रमुकश्मीर में शहीद हुए जवानों को शिदांज लिदी गई सिरोही के रेवदर में अत्करमट के कारण कस्वे में जाम लग जाता है दुकानदारों ने रास्ते तक सामान फैलाया है जिसके कारण कई बार वाहंचालकों को दिक्कते उठानी पड़ रहे है अजमेर के नसीरबाद में छावनी परिशद में नगर के पंद्रे आवारा गायसान वच्छों को अजमेर गौशाला भेज दिया लोगों की शिकायत पर नगर के उबिन चेत्रों में आवारा भी हुपी पश्छों को पकड़ा गया को की निवाई में करीफ मौसं के अंदरगा छेत्र में दलनी फक्तलों के इस्तिती एवं संभावित उच्पारिक्ता के आखलन ही तू गठिद दल ने उपकंच्छेत्र के गाउं चेनपुरा में मूंग की फसल काव लोकन किया गौलपुर के बाड़ी में गाउन नगला बीदोहरा के वाशिंदों ने सब सेंटर पर एक अत्रितों का चिकसल भाग वाड़ी उपकंच्छासन के खिलाफ प्रिदर्शन करना अरे बाजी किये दोसा के बांदी कोई में आपका रिवभाग ने लासोच रोट पच्छा आदा की जाड़ी की समय किस्ते तंग्रेजी श्राप की दो दुकानों में अमित्ता पाई जाने पर दोरों दुकानों के लाइसेंस एक महा के लिए ने अब बित कर दिये मही शहर में देशी स्राप के दुकोदामों में भी एने मित्ता पाई जाने पर नक्षा ने रस्त कर दिया दौसा की वैवा में मंडावर थाना चेत्र के ग्राम टोड़रा के समीर जमीर व्रादन दोपक्ष मलाथी वाठा जन्म में दो महिलाओं से छे लोग घाय लोग है गंबी रबस्ता में घायल एक महिला कुझे अपर रफ्र किया गया हन्मानगर के वाधरा में गोगा मेरी मेले में सिर्सा से दोग लगाने एक महिला शिद्धालू की सोनी की चैन चोरे हिने का मामना सामय आया पीड़िताने तीनों महिलाओं पर गले से सोनी की चैन निकालने का संदेज़ वाहिर किया चूरू की सरदाव शहर पंचाय समीती सरस से विनोध देवी और अन्य ने कई गाउं में फसलों में लगे कीट से वे खराबे का सर्वी किये जाने की मांग की जहलावार की मरोवर थानों में चुरो निजी स्कूल के कंप्यूटर साइट की समानों पर हाथ साफ कर लिया इसके पहले भी चूरी हो चुकिया लेकिन पुलिस में कोई कारवाई नहीं कि अलवर के कोट कासिर में आतंकी हमले के विरोध को लेकर बार अस्सेशन साइट विविन संगट्टों ने मंगलवार को रोश प्रकट किया राजकी महाविद्याले बीविरानी साइट नीजी सरकारी विद्यालों में चाठ चात्राओं ने शही दो कुष्ट धांजली अर्शित की अलवर के बहरोध कस्वी में व्याप्त गंगी के कारण मौसम भूमारियों को फैलने का खत्रा बढ़ गया है कच्छे के डेर में मच्छर पनफने से कई लोग भूमारियों को शिकार हो चुके हैं प्रिशासन भी सतर्क नहीं है दोस्र जिले की सिकरा पंचाय समिति की राणओरी रंचाय पंचायद की गळकस्वी में एक माल से पानी की समस्वी जलदाइ व्यभाग रंचायद दोनों की बीच बंच हूई है कस्विन में बनी पेचल टैंकी गुल्दार विभाग नें ग्राम पंचयत की बार्वर करना बताते है business एसमें पानी की कस्विन समस्टा वनि जाती है और इस मामले पर फिशासु ध्यान नहीं दे रहा है बहरतपुर के कामा में मौस्वी व्मारियों का प्रिकोप है तिसे लोगों में दैश्रक का माहॉल है लेकिन जिक स्वास बात द्वारा विमारियों की रोब थाम के लिए बितक कोई थोस कदम नहीं उठाए है जानकार लोगों का रुपेकि योजना के कारणे की जाच करने वाले अधिकारी विस्ट्रचार कर रहे हैं भरतपुर के कामा में गूम रहे आवारा गौवंश से लोग बहुत दुखिया परिशान हैं और ये गौवंश गरों में बूस करगंदगी फैला रहे हैं लेकिन नगरपाली का पुशासन आवारा गौवंश को पकड़वाने के लिए को कारवाई नहीं कर रहा है अजबेर के केकडी के ग्राओं गुलगाओं में चारगा भूवी पर गाओं के कुछ प्रिभाबशाली लोगों ने कभजा कर रखाया जोए इस परिशानी की चलते लोगों ने कलेक्टर को ग्या पन सौपा और खबर पंचायत में फ्लाल वक्त एक वेक का बने रही फर्स्ट इंडिया न्यूज के साथ